Pericarditis की बात करते हैं, बहुत ही सिंपल है। कॉजेज़ की बात कर ले तो ड्रेसलर सिंड्रोम देखने को मिलता है after heart attack. Uraemia uraemic pericarditis cause कराता है। इसके अलावा कैंसर हो गया, जैसे कि लंग कैंसर और lymphoma can also cause pericarditis. इसके बाद में हम बात करते हैं कंसिक्वेंसेस की, तो इसके अंदर पिटिंग एडिमा देखने को मिलता है। इसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट है कुसमॉल साइन। ये क्या होता है? कंस्ट्रक्टिव pericarditis के अंदर ड्यूरिंग इंस्पिरेशनल जेवीपी राइजेज, इसी को हम कहते हैं कुसमॉल साइन। अब बात करते हैं pericarditis में किस तरीके का पेन मिलता है, तो रेट्रोस्टर्नल चेस्ट पेन मिलता है। इसकी खासियत क्या होती है इस पेन की, जब लेटते हैं तो ये ख़राब होता है, बहुत ज़्यादा दर्द करता है और ये इम्प्रूव करता है जब खड़े होते हैं तो। ऑस्कल्टेशन के अंदर हमें फ्रिक्शनल रब देखने को मिलता है। इस पेरिकार्डियल फ्रिक्शनल रब की खासियत क्या क्या होती है? It is a pathognomonic for acute pericarditis. Very high pitched sound, best heard with the patient sitting and leaning forward, and best heard at the lower left sternal border. ECG के बात करें तो एस टी सेगमेंट हमें क्या देखने को मिलता है? एलिवेशन देखने को मिलता है। चेस्ट एक्सरे के अंदर एनलार्ज हार्ट देखने को मिलता है। इको के अंदर फ्लूइड इन पेरिकार्डियम देखने को मिलता है और सीटी स्कैन के अंदर हमें कैल्सिफिकेशन देखने को मिलता है इन कंस्ट्रक्टिव pericarditis.